Hello Friends, नमस्ते, स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। आज के वीडियो में हम बिना फोम, बिना चेन, बिना अस्तर के दो बहुत ही यूजफुल से आइडिया बना के रेडी करेंगे और जिनको बनाने का जो तरीका है ना बहुत ही आसान है। हम सभी लोगों के घरों पे ना बहुत सारे पुराने बेकार कपड़े होते हैं, तो उन्हीं का यूज करके हम बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बना के रेडी कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए, मैंने एक थाली की हेल्प से गोल सर्कल यहाँ पे मैंने कट कर लिया है। तो जिसका ये जो सर्कल है ना वो साढ़े बारह इंच पे मैंने बना के रेडी किया है। तो बड़ा छोटा साइज आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। नीचे की तरफ बोरी रखना है, बीच का जो कपड़ा है उसको सीधा करके रखना है और ये जो ऊपर वाला जो कपड़ा मैंने साड़ी का रखा है उसको उल्टा करके भी आप रख सकते हैं। ये देखिए, और आप अपनी पसंद के कपड़ों से इसको बना के रेडी कर सकते हैं। आपके पास कोई ब्लाउज़ पीस है, कोई साड़ी है, कोई बेडशीट है, उससे आप इसको बना सकते हैं। तो ये देखिए, अब इसके चारों तरफ ना किनारे किनारे पे हमको सिलाई लगाना है और थोड़ी सी जगह को छोड़ देना है जिससे हम इसको पलट के रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए, मैंने चारों तरफ से इस पर सिलाई लगा ली। अब बारीक बारीक हमको इस तरीके से ये देखिए कट लगाना है छोटे छोटे, और यहाँ पे ध्यान रखना है कि सिलाई ना कटे। तो ये देखिए, इस तरीके से पूरे सर्कल पे हमको बारीक बारीक कट लगा के इसको रेडी करना है। ये जो आइडिया है बहुत ही जल्दी बन के रेडी हो जाते हैं और कोई भी आपको पैसे खर्च नहीं करने हैं। बस ये सारी चीज़ें तो हमारे घरों पे होती ही है, पुराने कपड़े, बोरी, बेकार की plastic bag हम सभी लोगों के घरों पे होती ही है। अब ये देखिए, जो मैंने ये थोड़ी सी जगह छोड़ी है ना, उस वहाँ से इसको पलट के हम रेडी कर लेंगे। तो इसको पलटने के बाद ये देखिए अच्छी तरीके से आप इस पर ना प्रेस कर लीजिएगा एक बार पलटने के बाद। तो इस तरीके से धीरे धीरे इसको पलट के ये देखिए ऐसे रेडी कर लेना है। और आप इस पर प्रेस करने के बाद ये जो खुला हुआ पार्ट है कपड़े का, उसको सिलाई लगा के हमको रेडी करना है। और एक बार ना पूरे सर्कल पे टॉप स्टिच हमको लगा के इस तरीके से ये देखिए रेडी कर लेना है। और एक बार आप प्रेस भी कर लीजिएगा जिससे कि जो कपड़ा है वो अच्छी तरीके से हमारा रेडी हो जाएगा। और फ्रेंड्स, आप सभी लोगों को मेरी वीडियोस कैसी लगती है आप ना कमेंट करके ज़रूर बताया करिए। आपके कमेंट करने से, वीडियो को लाइक करने से हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और हम आप लोगों के लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियोस बना के लेके आते हैं। और आप सभी लोग ना मुझे बहुत सपोर्ट करते हैं, उसके लिए आप सभी लोगों को मैं बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहती हूँ। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने ना एक सर्कल बना के रेडी कर लिया है। अब इसको कैसे रेडी करना है बना के देख लेते हैं। तो आप यहाँ से ना वीडियो को ध्यान से देखिएगा। ये देखिए, इस तरीके से पलट के मैंने एक निशान लगा दिया और फिर ये देखिए ऐसे हमको ना इसको चार भागों पे मैंने ये देखिए चार लाइन खींची तो ये आठ भागों पे डिवाइड हो गया है। तो इसी तरीके से हमको ये लाइन बना के रेडी कर लेना है। और ये देखिए ऊपर की तरफ से मैंने दो इंच पे निशान लगाया और इस तरीके से गोल सर्कल मैंने बना के रेडी कर लिया है। तो इस तरीके से पहले तो हमको बना के रेडी कर लेना है। अब ये जो मैंने ऊपर की तरफ से ये जो लाइन खींची थी ना, तो ये देखिए जहाँ तक हमने गोल सर्कल बनाया है वहाँ तक हमको ये देखिए यहाँ से ऐसे ले जाके ऊपर तक हमको आधा इंच पे सिलाई लगाना है। तो जो सारे निशान हैं उन पे सेम तरीके से हमको निशान लगाना है। ये देखिए एक सिलाई हमने लगा ली, अब दूसरे वाले पे भी हम ये देखिए आधा इंच कपड़ा हमको दबाना है और ये जो गोल सर्कल हमने जहाँ तक बनाया था नीचे की तरफ ना हमको दो इंच से ये देखिए ऐसे सिलाई लगा के रेडी करना है। तो ये जो सारे निशान हैं उन पे सेम तरीके से हम सिलाई लगा के रेडी कर लेंगे। बहुत ही सिंपल है, बस सिंपल सिंपल सिलाई लगाना है हमको। जिसको थोड़ी सी भी सिलाई लगानी आती है तो वो इसको बना के रेडी कर सकते हैं और अपने घर को देखिए डेकोर कर सकते हैं हम लोग। और ये जो हम बना रहे हैं इसको आप ना डाइनिंग टेबल पे यूज कर सकते हैं, किचन पे यूज कर सकते हैं, मल्टी यूज आप इसका कर सकते हैं। इस टोकरी पे आप ना फ्लावर वगैरह रख सकते हैं, बहुत सी चीज़ें आप इस पे रख सकते हैं। तो ये देखिए बस ऐसे सिंपल सिंपल सिलाई लगाते जाना है। तो चलिए पहले मैं पूरी सिलाई लगा के कंप्लीट कर लेती हूँ। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने सारे जो निशान थे उन पे मैंने सिलाई लगा ली और कुछ इस तरीके से इसका ये शेप आ जाएगा, टोकरी के जैसे ये बन के रेडी हो जाएगा। तो बड़ा छोटा साइज आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। बड़ा सर्कल हम बनाएंगे तो बड़े साइज पे बन के रेडी होगा, छोटा सर्कल हम बनाएंगे तो छोटे साइज पे बन के रेडी हो जाएगा। तो इस तरीके से आप ये देखिए मेकअप की चीज़ें भी इस पर रख सकते हैं। आप इसको किचन पे यूज कर सकते हैं, आप इसको डाइनिंग टेबल पे यूज कर सकते हैं। ये देखिए फ्रूट्स वगैरह रख सकते हैं, आप सब्जियां रख सकते हैं, अपने हिसाब से आप इसका यूज कर सकते हैं। बहुत ही यूजफुल है और बिना कोई खर्च के ये बन के रेडी भी हो जाता है और देखने में भी अच्छा लगता है। तो इस तरीके से आप छोटे-छोटे आइडिया बना के रेडी कर सकते हैं घर पर। कैसा बना है प्लीज़ कमेंट करके ना ज़रूर बताइएगा। अब यहाँ पे मैंने लिया है बेडशीट का कपड़ा और 11 इंच इसकी लंबाई है और 11 इंच इसकी चौड़ाई है और बीच में मैंने लगाया है राइस बैग और नीचे की तरफ भी मैंने एक कपड़ा लगाया है। तो इस तरीके से एक हमको ना सिंगल पीस चारों तरफ से सिलाई लगा के पलट के रेडी कर लेना है। जैसे मैंने गोल सर्कल को पलट के रेडी किया था तो वैसे ही इसको भी चारों तरफ से सिलाई लगा के पलट के मैंने रेडी कर लिया है। अब ये देखिए इसको डबल फोल्ड करके ये देखिए मैंने बीच सेंटर पे ये देखिए दो निशान लगा लिए हैं प्लस के, और ये जो निशान हमने लगाए हैं तो वहाँ से हमको इस पे ना सिलाई लगाना है। ये देखिए बहुत ही सिंपल सा आइडिया है। अब ऊपर की तरफ से देखिए ढाई इंच पे मैं निशान लगा रही हूँ, ढाई इंच पे मैंने निशान लगाया है और ये जो मैंने निशान लगाया है बस उसी पे हमको सिलाई लगानी है। तो देखिए चारों तरफ से मैंने ढाई इंच बाई ढाई इंच पे ये देखिए ढाई इंच पे मैंने ना निशान लगा लिया है इस तरीके से। तो चारों पे मैंने निशान लगा लिया। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है। अब ये देखिए ये जो निशान हमने लगाया है उस पे हमको एक इंच पे ये देखिए सिलाई लगाना है। ऊपर की तरफ मैंने एक इंच पे निशान लगाया है और नीचे की तरफ मैंने ढाई इंच पे निशान लगाया है। तो ये देखिए ऐसे तिरछा हम सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमको सिलाई लगा लेना है। बहुत ही सिंपल है, थोड़ी सी भी यदि आपको सिलाई आती है तो आप इसको बना लेंगे। अब ये देखिए ये दूसरी तरफ भी इस तरीके से नीचे की तरफ से ढाई इंच पे हमको निशान लगाना है और ऊपर की तरफ एक इंच पे हमको निशान लगाना है। अब ये देखिए ये जो दो निशान हैं उन पर भी सेम तरीके से हम सिलाई लगा लेंगे। तो बिल्कुल ना इजी है, बहुत ही आसान है और देखने में ना बहुत ही सुंदर बन के रेडी होता है। और छोटे-छोटे आइडिया, बहुत सारे ऐसे आइडिया हैं जिनको हम बना सकते हैं। आप ना प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा तो मैं और भी आइडिया आपके साथ शेयर करूंगी। छोटे-छोटे आइडिया होते हैं पर बहुत ही यूजफुल आइडिया होते हैं जिनका यूज करके हम किचन को सजा सकते हैं, घर को सजा सकते हैं। तो ये देखिए अब ये जो बीच सेंटर था ना वहाँ पे इस तरीके से ये देखिए मैंने निशान सिलाई लगा ली है। तो इस तरीके से हमको पूरे नीचे की तरफ मैंने सिलाई लगा के इसको रेडी कर लिया। तो कुछ इस तरीके से इसका शेप आ जाएगा। तो जो गर्म बर्तन वगैरह होते हैं या फिर डाइनिंग टेबल पे आप इसको जो खाने वाले जो बर्तन होते हैं उनको रखने के लिए आप इसका यूज कर सकते हैं। तो टेबल वगैरह आपकी जो है वो बिल्कुल भी गंदी नहीं होगी। आज की वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मिलते हैं जल्दी एक नए वीडियो में। Thank you.